फैक्ट अनुज ये देख रही थी कि डेटा पॉइंट क्या रहा है प्रीवियस इलेक्शंस में। 2014 वाले साल में रिजल्ट्स या फिर एग्जिट पोल से ठीक एक हफ्ते पहले, 2019 वाले साल में एग्जिट पोल से ठीक पहले परफॉर्मेंस कैसा रहा था। और वहां पर अगर आप ध्यान देंगे कि 2014 ऑफ कोर्स ढाई परसेंट तक का इजाफा, 2019 में करीब करीब 3.83% तक की तेजी। तो क्वेश्चन मार्क अब 24 के लिए हम कितनी तेजी फिर इस हफ्ते निभाते हुए दिखाई देंगे, दैट, दैट उसको लेकर क्यूरियोसिटी बढ़ जाएगी।
बिल्कुल बिल्कुल हर्षदा, बिल्कुल जो आपने कहा ना, एकदम hitting the nail on the head. और आई थिंक नीरज जी आपके साथ बैठे हैं, उनको याद होगा ये चीज़ हमने डिस्कस की थी जब मार्केट फेज थ्री और फेज फोर के बाद थोड़ा सा नर्वस था, तो मैंने एग्जैक्टली ये स्टेटिस्टिक्स बताए थे कि 2019 में क्या हुआ था। आप देख लीजिए 2019 में भी पहले चार फेज में मार्केट चार परसेंट गिरा था, वही इंडिया विक्स बीस के ऊपर निकल गया था, वही सारे नॉइजेस आने शुरू हो गए थे कि वोटिंग परसेंटेज ऐसा है वैसा है, मार्केट शायद करेक्ट होने वाला है। और एक उस समय मैंने पूरा डेटा के साथ बताया था कि नहीं, ये होता है मार्केट में, पहले तीन चार फेज में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती है, उसके बाद मार्केट एक एग्जिट पोल से पहले एक बड़ा मूव दिखाता है और ऑल टाइम हाई हिट करता है। 2014-19 में यही हुआ था और 2024 में भी यही होना चाहिए। इस बार तो हमने ऑल टाइम हाई पहले ही हिट कर दिया और जैसा आपने ये नंबर्स में दिखाया है, मुझे हैरानी नहीं होगी अगर इस हफ्ते मार्केट वाकई में वो रैली दिखाए और वो जो मेरा two three four five six का टारगेट है वो इसी हफ्ते आ जाए, तो मुझे उसमें बिल्कुल एक परसेंट भी हैरानी नहीं होगी।
क्रॉस्ड और कि उसी मोमेंटम और जो मोमेंटम हमने पिछले हफ्ते पकड़ा है उसी तरफ हम बढ़ते हुए दिखाई देंगे। जैसे आप लोग पहले भी मेंशन कर रहे थे कि देखिए ये भारतीय मार्केट्स के लिए एक बहुत अहम हफ्ता, एक तो चुनावी नतीजों से ठीक पहले वाला ट्रेडिंग सेशन, दूसरा मई की एक्सपायरी इसी हफ्ते थर्सडे को होती हुई दिखाई देगी और पिछले थर्सडे को हमने देखा है क्या कमाल भारतीय बाजारों ने दिखाया और किस कॉन्फिडेंस के साथ पोजीशंस तेजी की बनती हुई दिखाई दी थी। एचडीएफसी बैंक उसका एक बहुत बड़ा परफॉर्मर रहा है और ऑफ कोर्स फ्राइडे को भारत के जीडीपी के डेटा पॉइंट्स भी आएंगे। इस बीच ऑफ कोर्स ग्लोबल मार्केट से भी हम थोड़ा सा क्यू लेंगे क्योंकि अमेरिका में भी आ, कुछ जीडीपी का प्रिंट देखने को मिलेगा, चाइना का पीएमआई डेटा आएगा। इस सब के बीच फिर ये ग्लोबल मार्केट से कितना क्यों लेना है आ, या उस वो बस बाय द वे चलता जाएगा। ध्यान रखिएगा एक लॉन्ग वीकेंड के बाद कल अमेरिकी मार्केट्स में कारोबार की शुरुआत होगी, लेकिन क्या।